नमस्कार, मैं सुशिल महापातरा, अगर मैं कहूं बिराट कोहली आईपेल का सबसे अनलकी खिलाडी है, तो आप दंडा लेकर मेरे पीछे भागेंगे, और कहेंगे कि आईपेल में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला खिलाडी अनलकी केसे हो सकता है, ये कहबत है, अच्छा खिलाडी में आज जिताता है और आच्छी टीम टाइटेल जितती है, बिराट कोहली आईपेल में आच्छा खिलाडी तो बन गए हैं, लेकिन टाइटेल जितने के मामले में उनकी टीम कहीं पीछे रह गई है, ट्रपी हाथ में लेकर मैदान में घुमने का सपना ओधुरा ये बहुत कमबार होता है जब आप खुद सांदार प्रदर्शन करते हैं, लेकिन जब टाइटेल जितने की बात आती है तो टीम की प्रदर्शन कहीं पीछे रह जाती है, फिर चंपियान बनने का सपना तूर जाता है, 2008 में आईपेल की सुरुवात हुई, पिछले 15 सालों स कोहली रयाल चालेंजर बैंगलोर के लिए खेल रहे हैं, कई कप्तान आए, कई कप्तान गए, कोहली खुद 10 साल तक बैंगलोर के कप्तान रहें, लेकिन जब चंपियान बनने की बात आई, तो सब को खाली हाथ लोटना पड़ा, 2008 में है राहुल द्राबिट के कप्तानी मे कोहली आईपिल का क्यारियर सुरू किया, केपी पिटरसन, अनिल कुमले, डानियल भीतोरी जैसे खेलाडियों की कप्तानी में अपना कारियर को आगे बढ़ाया, कोहली खुद 2011 से 2021 तक बैंगलोर का कप्तान रहें, लेकिन चंपियान बनने का सपना कभी पूरा नहीं हुआ एक खिलाडी के रूप में कोहली ने जो रेकर्ड कायम किया है, साइद उसे कोई तोड सके, आईपिल में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रेकर्ड कोहली के नाम है, कोहली अभी तक 211 मैच खेल चुके हैं, 37 के अउसर से 6390 रन बनाए हैं, जिसमें 5 सा तक सामिल है, आईपि कोहली करीब 48 प्रतिसद में आज जीते हैं, लेकिन टाइटेल जीतने के मामले में उनका प्रतिसद 0 है, 2016 में कोहली के कप्तानी में बैंगलर फाइनल तक पहुंची थी, लेकिन चंपियान बनने से 8 रन दूर रह गई, इस सीरीज में कोहली ने जो रेकर्ड कायम किया, उसे साहिदी कोई आगे तोड़ सके, 2016 की आईपियल में कोहली सबसे ज़्यादा 81 की औसर से 900 तेहतरन बनाए हैं और उनका स्ट्राइक रेट 102 करीब रहा, इस दोरान कोहली ने 4 सतक भी लगाए, इस बार की आईपियल में कोहली कप्तान नहीं है, डुपलेसिस कप्तानी कर रहे ह बैंगलर अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, चार मेन से तीन में आज जीत चुका है, बस आगे देखना बाकी है, टाइटेल जीत पाती दिये या नहीं, अगर बैंगलर चंपियान बन जाती है, तो कोहली अनलकी से लगी बन जाएंगे, सिब कोहली क्यूं, अमीत मिस्रा और एबी डेविलर्स भी आईपेल में अनलकी रह चुके हैं, दोनों खिलाडी 2008 से 2021 तक लगातर अलग-अलग टीम के लिए खेलें, लेकिन ट्रफी इनके हाथ में नहीं आया, आईपेल का एक और अनलकी खिलाडी बाबा अपराजित हैं, पांच साल तक अलग-अलग टीम में इनका चॉयन हुआ, लेकिन एक विग माच खेलने का मोका नहीं मिला, हिंदी बोलने के मामले में मैं विए उनलकी हूँ, मेरे बोलने में ओड़ियापण है, लेकिन एई ओड़ियापण मेरा पहचान है, मैं इसके साथ आगे बनना चाहता हूं, आप मुझे अपना लिजे, मेरे भासा को आपना लिजिए इसी तरह हम सम्मिल जूर कर आगे परते जाएंगे आज के लिए इतना ही नमस्कार